आपकी मुस्किलें और परिशानियों को नस्तो नाबूत करने के लिए आज चुकी है Human Value Environmental Studies की एक क्लास BAVSC VECOM Second Year Third semester के अगर आप student हैं तो आज हम परियावन के ऐसे questions आपके लिए लेकर आए हैं जो सीधे-सीधे आपके exam में आपसे पूछे जाएंगे आप ढूड़ ढूड़ करके परिशान हो चुके होंगे कि परियावन की ऐसी क्लास नहीं मिल रही है जहां से exam में कुछ हमा भला हो सके यानि कि exam से ऐसे questions जो एक ही क्लास से मिल जाएं वहुत सारे ऐसे questions के हम बात करेंगे अगर आप BAVSC VECOM Second Year Third semester के student हैं कोई वच्चा परिशान नहीं होगा आज की जो क्लास सिर्फ आपके exam point of view को ध्यान में रख करके design करिए हमने के बल पेपर में आने वाले वी आई important प्रस्णों का संग्रे इस वीडियो में रहेगा परियावरन का बाप हम इस वीडियो को कहेंगे क्योंकि इस वीडियो से ऐसे चीज़ें आपको मिलेंगी जो आपके exam को तोड़ने में मजबूती आपको प्रदान करेंगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो नमस्कार, जैहंद, वन्देमात्रम स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल VSC Aim with Sivam में और मैं से उन्देमे आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ कॉपी पैन उठालें, लिखना स्टार्ट कर दें क्योंकि लिखना बहुत जरूरी है आपका जो exam है वो आपका OMR पर हो गाई है माइनर पेपर है आपका, इसमें pass आपको होना होता है लेकिन आप इसमें pass नहीं होंगे सिधा टॉप कर जाएंगे क्योंकि हो सारे question इस video में आपको मिल जाएंगे जो एक आपके इस BAVSC, VECOM के लिए तो important रहेंगे ही साथी में आप अगर किसी completion exam के तयारी भी करते हैं तो वहां से भी आपका हो जाएगा ठीक है, बहुत सांदर और चिरंदा selected questions हम इन questions को हम कहेंगे सांदर details के साथ चीज़ें पढ़ेंगे ठीक है, बहुत अच्छे तरीके से चलिए, start करते है question number 1 रहेगा, 13 सी ना समझ लेना इसे किसके नेतरत में चिपकु आंदूलन को बल मिला बताओ भी अगर हम बात करें इस question के right answer की तो हो जाएगा number 1 सुन्दलाल बहुगळा साहब बिलकुल चिपकु आंदूलन जो है सुन्दलाल बहुगळा साहब द्वारा इस आंदूलन को वल मिला है और साथ हम बताएं, ये उत्तरा खंड से संबंदित है और जब पेड़ों को काटने के लिए ठेकेदार बगएर आते थे तो यहां की जो महलाएं थी, वो पेड़ों से चिपक जाती थी हलाकि महलाएं ही नहीं पुरस बर्ग या बच्चे सब थे वो पेड़ों से चिपक जाते थे वो कहते थे कि पेड़ों को ना काटो पेड़ों को काटने से बचाने के लिए इस आंदोलन की सुरुबात करी गए थी, चिपकु आंदोलन एक पर्यावन रक्षा का आंदोलन है, यह भारत के उत्राखन राज्चों में किसानों ने ब्रक्षों की कटाई का व्रोथ करने के लिए यह चलाये गया था, आंदोलन में इस तुरियां भारी संख्या में थी, और इस आंदोलन में सुंदरलाल बहुगडा को वल मिला था, हाला कि इस आंदोलन के बाद सरकार ने 15 साल के लिए बनों की कटाई पर रोग भी लगाई थी, ठीक है चलो, अब परिक्षा की दर्स्टी से कुछ जो चीज़े हैं केबल ऐसा नहीं है कि चिपको अंदोलन सा ही कुछन आएगा, आपसे और भी चीज़ें पूछ सकते हैं, और उनके पनेता पूछ सकते हैं, आप बता दो कि भारत में पारिस्तिर की तंदर के जनक को न है, तो आप बता दे ना भी, प्रोफेशर रामदे मिसराजी जो है, वो भार ठीक है, चलिए, सब कुछ पढ़ेंगे, देखो, परेसान नहीं होगा कोई बेबच्चा, जहां से आपके दिबस पूछे जाते हैं, कि जल दबस कंबनाते हैं, प्रतिवी दबस कंबनाते हैं, सब कुछ पढ़ेंगे, आप सब पूछ सकते हैं कि ये बंजी बभ भ्यान कहा आप सोचें कि चलो ये तो पासिंग है तो फिर कर लेंगे, बिल्कुल नहीं, आप अभी क्लियर करते चलें, चलिए, आंगे बढ़ते हैं, और भारत का जल पूरस के हम बात कर रहें थे, डॉक्टर राजन सिंग साहब थे, और भारत के अगर वर्ड मैन के हम बात करें, तो हरत करांती के जनक कौन है, तो MS. स्वामी नाथन साहब कहे जाते हैं, और वो लोग आपने पढ़ी ले आए उपर, नर्मा अन्नस बोलोग, ये हरत करांती के जरमदाता विसम हैं, और भारत की बात करें, तो MS. स्वामी नाथन है, ठीक है, अपिको आंदुलन के पिणे था, तो बतातीन अभी पांडु, रंग हैगडे साहब हैं, और नर्मदा बचाओ आंदुलन के जनक, तो मेधा पाटेकर, और बाबा आम्टे, जो हैं वो इससे, नर्मदा बचाओ आंदुलन से जुड़े हुए हैं, चलिए, नेक्स्ट रहेगा आपके लिए, परियावण को ब आप हमें जल्दी से इसका आंसर कमेंट करके बता दो, है ना, लिख दो जल्दी से, हम भी पढ़ने, कि आप मतलब चीजन समझते भी हैं, कि बले आप फिर देखते हैं वीडियो को, चलिए बात करेंगे, नेक्स्ट कुस्ट्ट की चो आपके सामने रहेगा, इन संख्या, घर्ती संख्या को रोकने के लिए या और बागों के सरक्षड के लिए भारत सरकार दोरा, एक अप्रेल 1973, तो समझ गया होंगे, इसका आंसर कहा है, एह है 1973, एक अप्रेल 1973 को, प्रोजक्ट टाइगर की सुरुबात की गई थी, और इस प्रोजक्ट की सुरुबात जो है, वो जिम कारवेट नेशनल पार्क उत्राखंसे की गई थी, इस बात को भी आप अपने, हैना माइन में सर्ट करते हुए चलेंगे, चलेंगे, नेक्स्ट कोश्चन के हम बात करेंगे, जीब जन्तू संबंदित कुछ जो प्रोजक्ट परियूजना हैं, हैना जैसे अ देगा 1972, प्रोजक्ट सेट के लिए, सिंग, प्रोजक्ट टाइगर आप अभी देख चुके हैं, 1973 है, हैना, और बात करेंगे, प्रोजक्ट एलगेटर घड़याल की बात होगी, तो 1975 में आई थी ये परियोजना, प्रोजक्ट गेंडा हम तंदुआ, तो ये 1987 में, इनके सर और अपनी उनिवस्टी का नाम जरूर कमेंड में लिख दो, हैना, बियस्सी में सिबम हर तपके के गरीब से गरीब बच्चों को पढ़ाने का हुनर रखता है, और चैनल भी इसलिए बनाए गया था, कि जो फीस है, बहुत जादा पेड़ करते हैं हमारे गरीब बच्चे, हैना, तो उनके लिए बिल्कुल फिरी और गुरुबत्ता पूर्ण सिक्षा देने का जो काम, बियस्सी में सिबम, इस्टडी फिलेटफर्म के माद्यम से किया जा रहा है, जब तक सांस है, हैना, दोस्तो, तब तक करता रहूँगा, 82, next question रहेगा आपके सामने, 82 नहीं है, किस जगह के फिलोरा और फना सूचत करता है, तो A रहेगा आपका पेड़ पोधे एवं जन्तुओं को, B रहेगा आपका मचलियों एवं पेड़ पोधों को, और C की बात करेंगे तो जन्तु एवं मचलियों को, और D की बात करेंगे पक्षियों एवं पेड़ पोधों को, तो इसके राइट आंसर की अगर बात करें तो हो जाएगा आपसे नमबर A पेड़ पौधे एबं जन्तुओं को जो है फिलोरा और फना सूचत करता है बिल्कुल बहुत अच्छे से अपनी कॉपी में लिख लें समझ जाएं जिसको देखो, डेटेल समझ लो इसकी परयाबनी पुस्तकें आपसे पूछ सकते हैं कि भई बता दो यह जो है बुक किताब किसने लिखी है, किसकी किताब है तो बायो डायवस्टी, पोटेंसियल ओफ दा हिमालया यह बुक किसकी है, तो डॉक्टर ललत तिवारी जी की है इसपाल सिंग, पांगती बा डॉक्टर गीता तिवारी इन तीनों लोगों ने मिलकी यह जो बुक है, उसको अन्जाम दिया है, उसको लिखा है नेक्स्ट बुक की बात करें, हमालयन बंडल लेंड तो यह है एमेस गिल सहाब की इसपर गंगया, जो है वो रमेस पोखरियाल निसंख सहाब की जो है आप बताओ, रमेस पोखरियाल निसंख सहाब कौन थे या बरतमान में कौन है, कमेंट करके चलू बता दो ठीक है, चलो अगर अच्छा लग रहो न, तो लिखो लाइक करते चलू चलना और अगर हमसे जुड़ना चाहते हैं, बहुत सारी क्लासें हम आपको देते हैं टूर गाइड की बात करें, मल्टी मीडिया की बात करें अगर आपने हमसे फर्स समस्टर में पढ़ाये तो हमने आपको मेराथन क्लास उपलब्द करवाई थी जिसमें आपको जाजी सेकेंड समस्टर में आपकी जो एक्जाम हुए थे तो उस एक्जाम में आपको 35 क्वेश्चन मैंसे 28-29 क्वेश्चन अपनी मेराथन क्लास से मिल गए थी ओ ज्यादा क्वेश्चन भी हमने नहीं करवाये थे ठीक है चली तो बिलकुल आप जुड़ सकते हैं हमसे पर्यावणी दिबस आपके एक्जाम में बहुत पूछे जाते हैं आपसे पूछ सकते हैं बताओ विस आद्र भूमी सेक्षन दिबस कम मनाय जाता है तो बता देना भी ये दो फरवरी को मनाय जाता है 10 बान की दिबस पूछे तो किजिना एक्कीश मार्च है ना 20 फ़िस जल दिबस आपसे पूछे ले तो बाइस मार्च अंतरराश्टी प्रथिभी दिबस तहोग दिना 22 अ nó 20 पर्यावण दिबस ये भी आपसे पूछ सकत sih तो 5 जू आप यदraं रखेंगे बिस बुघर्व जल्दबस तो 10 जून ठीक है चलिए वह सरे लोग ट्रिक बताते हैं भई ठीक है ट्रिक से आप याद रख सकते हैं पर मैं नहां हमेशा ट्रिक के खिलाफ ही रहता हूं क्योंकि ट्रिक जो होती है वो भूल जाती है चलिए बात करेंगे next मरस्थली करण एवं अनावर्ष्टी से सतत जंग को अर्पित बिरत दिबस यह 17 जून को मनाय जाता है यह अपनी कोभी में लिख लें सारी चीजों को चलिए राजीव घांदी अक्षय उर्जा दिबस का मनाय जाता है तो 20 अगस्त को मनाय जाता है अंतर राष्टी ओजोन प और बिस सोचाले दिबस तो कहना 19 नवंबर हो सकता है वीडियो आपको फास लग रही हो रोक रोक करके चीजों को लिख लें अपनी कॉपी में ठीक है चलो बिस पर्याबर सेलेक्शन दिबस कम मनाते हैं तो 25 नवंबर को मनाते हैं अंतर राष्टी परवत दिबस तो 11 दिस जो जो इम्पोर्णट है यह य aur One यह यह कि अ хот यह सारे के सारे तो आप बिल्कुल भूला यह आपको ठीक है ओ कि ओर जो इंपोर्णट है वह भी मैं आपको बता देता हूं यह ज Hah कि कि यह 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 वैसे लखे तो मैंने सारे इंपोर्णट ही है कैकल आप इसको और इसको छोड़ सकते हैं, बैसे छोड़ना नहीं है, दो हैं, 20 अगस, तराजिब गंद एक्षे उड़ाद बस, और मरस्तो लिए नावस्टी, तो ये 17 जुन, बाकि आप याद रख सकते हैं सारी चीजों को, चले, अब आप से पूछ सकते हैं कि भारत के जो राष्टी उद्यान तो कहना मिघाले में है, बांधवगर राष्टी उद्यान कहा है तो कहना मैं तो ब्रदेज में है, बांधीपूर राष्टी उद्यान आप से पूछ सकते हैं, बैतल राष्टी उद्यान आप से पूछ रहे तो कहना करनाटक में है, ठीक है, चलिए, ब प्रिलबादर भी बोलते हैं तो यह कहा है तो कर दिना गुजरात में है चीक है सारे के सारे इंपूरेंट है ऐसा ना समय लेना कि कि वहले ही इंपूरेंट है और अगर आप किसी कमप्रिशन एक्जाम के तैयारी करते तो उसके लिए भी महुत पून रहेंगे सारे और अगर बिल्क ऐसे पीडियेफ वगएरा चाहते हैं तो आप हमारे टैलिंगराम चैनल को सबस्क्राइब कर सकते हैं ज्रॉइन कर सकते हैं जुआन कर सकते हैं चलो постjang बगशार वद्षय के बात करेंगए तो पस्चिं बंगल चले बिल्कुल important ही हमने आपके लिए रखे हैं कुछ ऐसे नहीं है जो बिल्कुल यहां वहां के हो जो important है महत्पूर है केवल वही रहेंगे कारविट राष्टी उद्ध्यान की बात करेंगे तो उत्राखंड हो जाएगा और डिजर्ट राष्टी उद्ध्यान की बात करेंगे तो राष्थान डिब्रु सेखावा very very important असम हो जाएगा और दुदवा अपना उत्रप्रदेश है ना दुदवा राष्टी उद्ध्यान देरादून में है, बन जीब संस्थान है ना, बन अनसंधान संस्थान पूछ ले तो कहना ये भी देरादून में है, तो ये भारती बन जीब हो या बन अनसंधान संस्थान हो तो दोनों कहा है भी, कहना देरादून में है, ठीक है, चलिए, अब जे भी पंत हिमाले परियाव अभियांतर की अंसंदान संस्थान ये नांगपुर में है भारती बन प्रमंदन संस्थान ये भोपाल में है किस युनिवस्टी से आप जो है हमारा वीडियो देख रहे हैं जरूर लिख दें कमेंट में हमें बहुत अच्छा लगया साथ ही आप बता दे क्या आफ हमारे पु वनस्पति अंसंदान लखनव भूला नहीं है विल्कुल दिमाग में बैठा लो रास्टी जैब बवत्ता प्राधिकन कहा है तो कहना ये चेन्ड़ी में है और भारती उसल कटी बंदी मोसम संस्थान तो ये पुड़े में है ठीक है दो चार और बचे है जादा नहीं है दे चले पर्यावन प्रमंदन वा नीती संस्थान तो ये भी बैंगलोर में है सलीम अली पक्षी बिग्जान प्राकरतिक इत्यास केंद ये कोयमबटूर में है इसे भी आप ध्यान रखेंगे उस सारी चीजों को बहुत अच्छे से हमने है न जो निचूर था जो जहां से सहज और सरल तरीके से हमने कंप्लेट कर लिया है यहां पर बाकि शुमन वैल्यू और इंवार्मेंटर स्टेडिस पर्यावन का बाप ये ग्लास भी हमने आपको दी ये भी अगर आप देखना चाहते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी बाकि प्लेलिस्ट हमने ब कौन कौन से माइन सब्यक्तर में लेने हैं बखी टूर गाइड़ अगर आप ये स्लेक्ट करते लास्ट में मिल अप्लब्द करवाएंगे तो कोई भी बच्चा परेशान नहीं होगा आन्थ तक आपका साथ देंगे BSC Embis Sibam Study Platform है ही आपके लिए, आपके support के लिए आपको ही, आपको कुछ बनाने के लिए, आपका जो मुकाम है जिसे आप हासल करना चाहते हैं कहीं न कहीं आपके माता-पिता, आपकी जो रहा देख रहे हैं, तो उनके लिए ये जो है platform बनाये गया था Multimedia की अगर बात करें तो ये जो class है ये भी आपके exam point of view को ही धान में रख करके design हमने करी थी ये भी आपका minor subject है, आप देख ले न इसे भी Digital marketing ये भी आपका minor है, इसे भी देख ले बाकि हम यही कह रहे थे कि आपने अगर आपको नहीं पता है कि BBSC, VECOM second year third semester में कौन-कौन से minor लेने है minor 1, minor 2, minor 3 कौन-कौन रहेगा तो हमने ये वीडियो बनाया है आप जरूर देख लें, बाकि Multimedia की भी हमने syllabus की जानकारी भी दी है tour guide की भी syllabus की जानकारी दी है टेलिग्राम चैनल से आप जुड़ जाएं बहां से हम जो है आपको PDF बगएरा provide कराते रहते हैं classes संबंदी सूचना भी डालते हैं बहुत सारे अच्छी बाते भी motivation, सारे सब कुछ हम बहाँ पे आपको share करते हैं, ठिक है और बागी motivation, कोई motivation नहीं होता यार मैं तो यहीं कहूंगा है ना, अगर आपको लगता है कभी भी आप lose होने लगे या कभी आपको लगने लगे कि भाई, पढ़ाई में मन नहीं लग रहा तो एक बार अपने पिता की तरफ देख लो एक बार अपने माताजी की तरफ देख लीजे है ना, सारी चीज़े जो है वो आपके जामने हो जाएंगे संपूर राजनीती विज्ञान की अगर हम बात करें तो येक मात्र वीडियो में ऐसे कुस्चन का समावेस हम आपके लिए लेकर आये थे जहां से बिलकुल सीधे सीधे स्रटी कुस्चन आपके एक्जाम में आप बहाँ पर बनेंगे है ना, और आप अगर बीए सेकंड ये थर्ड सेमस्टर के चातरे आप ऐसी वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमें कमेंड में बताओ कि आप एक वीडियो में ऐसे कुस्चन केवल इंपोर्टेंट प्रसन आप चाहते हैं तो हम उस विसाय के भी इंपोर्टेंट प्रसन बना देंगे, चिक है चले, मिलते हैं इसी एक साथ नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए जहन, बने मात्रम, भारत माता कीजए सेर कर दो क्लास को अगर अभी तक अगर आपने लाइक नहीं किया है तो बिल्कुल लाइक जरू कर दो, हैना प्यारा सा कमेंड लिख दो आपको वीडियो कैसी लगी और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए जहन, बने मात्रम, भारत माता कीजए